नमस्ते, सिंपली कुक में आपका स्वागा थे आज जो रेसिपी में आपके साथ शियर करने आई हूँ उसका नाम है पॉम्पले तेले जहाल ये एक बिंगॉली ट्रेडिशनल रेसिपी है तो चलिए मैं आज आपको दिखाऊंगी कि ये रेसिपी किस तरीके से बनाया जाता है वो भी बहुत सिंपल वे में मैं आपको दिखाऊंगी जिससे कि बहुती कम समय में आप इसे बना के तयार कर सके यहाँ पर मैंने फिश को अच्छे तरीके से धोके अप देख सकते हों फिश में मैंने बीच बीच में तोड़ा सा चीरा लगा लिया है जिससे कि इसके अंदर मसाले जो है वो बहुती बड़िया तरीके से जा सके और खाने में इसका टेस जो है वो अच्छा है मैंने एक अलक से एक बोल ले लिया है उस पर में half teaspoon zira powder, half teaspoon healthy powder, half teaspoon में आपर काली मिर्च का powder, half teaspoon गरम masala powder, नमक जो है वो स्वाधरनु सार बिलकुल थोड़ा सा नमक दीजिएगा, बहुत जादा नमक इसमें नहीं लगता है, half teaspoon में आपर red chili powder आट किया है और यहाँ पर मैं 2 टी स्पून दही जो है वो मैं यहाँ पर एट करूँगी यहाँ पर पानी जो है वो बिल्कुल मत एट कीजिएगा दही से जो पानी निकलेगा उसी से हम मसाले को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ये मसाले जो है बहुत जादा पतला नहीं होगा ये गाड़ा होगा क्योंकि ये फिश के उपर हम ये मसाले को जो है वो कोटिंग करेंगे इसलिए हमें मसाले को ठीक रखना होगा तो हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं देखें मिक्स करने के बाद ये इस तरीके से लगेगा अब हम हाटों के सहारे अच्छे तरीके से फिश में ये मसाले जो है अच्छे तरीके से मेरिनेट कर लेंगे मेरिनेट करने के बाद इसे half an hour के लिए हम rest करने के लिए छोड़ देंगे जिससे कि ये मसालों का जो taste ही ये fish के अंदर अच्छे तरीके से जा सके हम इसे अच्छे तरीके से जहाँ पर हमने चीरा लगाया था उसके अंदर भी आपको हाथ के सहारे मसाले को उसके अंदर डालना होगा अच्छे तरीके से मसाले लगाने के बाद हम आदे घंटे के लिए इसे rest करने के लिए छोड़ेंगे उसके बाद हम fry करेंगे देखिए आपर मसाले जो है लगाने complete हो चुका है half an hour भी complete हो चुका है उसके बाद में यहाँ पर एक कड़ाई में mustard oil से में यह recipe जो है mustard oil में ही बनाऊंगे क्योंकि मैंने पहले ही आपको बोला यह एक traditional recipe है तो इसमें mustard oil बहुत ही ज़रूरी है अब मैं इस fish को जो हमने marinate करके half an hour के लिए रखा हुआ था उसको मैं आप fish उस fish को मैं fry कर लूँगी medium flame में आपको fish को fry करना है देखिए आपर fish को दोनों तरफ से ही इसी तरीके से fry करके अब अलग हम निकाल लेंगे सारे fish को मैंने इसी तरीके से fry कर लिया है उसी तेल में मैं इसमें एक सूखी लाल मिर्च, half teaspoon में यहापर जीरा और half teaspoon यहापर सरसोत के दाने में add करूंगी करने के बाद जैसे यह थोड़ा सा fry हो जाए उसके बाद हम एक एक करके इसमें मसाले add करने हैं एक चीज आप बहुत अच्छे सा ध्यान रखिएगा क्योंकि यह तेल जो है वो गरम है इसलिए मसाला ना जल जाए इसलिए आपको बहुत fast मसाले जो है add करने होंगे मैंने यहापर एक teaspoon हल्दी एक teaspoon जीरा पाउडर एक teaspoon लाल मिच पाउडर नमक जो है मैंने बहुत कम रखा है यहापर क्योंकि फिश को भी fry करते समने हमने नमक add किया था और half teaspoon मैंने यहापर गरम मसाला पाउडर जो है वो add किया है करके हम इसको थोड़ा सा ही mix करने के बाद यहापर हम mustard seed जो है उसको पीस के उसका जो एक paste होता है वो हम यहापर add करेंगे मैंने यहापर 2 टेवल स्पून जो है mustard को पीस लिया है 2 टेवल स्पून seed में mustard को मैंने paste करके उसमें थोड़ा सा पानी add कर लिया है उसी पानी को मैं इसमें add कर रही हूँ करके अब मैं इसे अच्छे तरीके से मसाली को fry करूंगे medium flame में medium flame में fry करने के बाद जब यह अच्छे तरीके से fry हो जाएगा उसके बाद ही हम इसमें देड कप पानी जो है वो add करेंगे देड कप पानी add करने के बाद इसमें हरी मेच हमने जो चीरा लगा लिया है वो हम इसमें एट करेंगे करने के बाद इसमें थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा शुगर जो है वो हम इसमें एट करेंगे शुगर से जो है वो टेक्स्चर बहुत बढ़िया सा आता है और टेस्ट में भी थोड़ा डिफ्रेंट होता है इसलिए हम थोड़ा से बस half teaspoon से भी काम हम इसमें sugar add करेंगे करने के बाद इसमें हम थोड़ा सा धक्कन लगा देंगे लगा के जिस्ट एक boil एक boil जब तक आ जाए उस तब तक हमें इसे धक के पकाना है एक boil जैसे ही आ जाएगा हम उसमें fish जो है वो add कर देंगे अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो please like share और comment करके मुझे जरूर बताईएगा और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please मेरे चैनल को subscribe कर लिए जिससे के आने वाले और भी नए नए वीडियो में आपके साथ share कर सकूँ यहाँ पर मैंने fish को जो है add कर लिया है अब मैं ढग दूँगी इसे करीबन 6-7 मिनिट के लिए हमें low flame में पकाना है 6-7 मिनिट बात जो देखी यहाँ पर fish जो है बिल्कुल ready हो चुकी है खाने के लिए गरम गरम चावाल के साथ यह बहुती अच्छी लगती है खाने में बिल्कुल एक बार try ज़रूर कीजिएगा इस recipe को आज के लिए बस यही तक next video लेके में बहुत जल फिर आपसे मिलूंगी तब तक के लिए नमस्ते